ये वीडियो Class 6 का है और आपका मजमून उर्दू। बच्चों, हम लोग इस वीडियो में सबक नंबर तीन पढ़ेंगे। सबक नंबर तीन का नाम है Africa ka Hathi. Africa ka Hathi इस सबक में हम लोग जानेंगे अफ्रीका के हाथी और हमारे देश के हाथी में क्या डिफरेंट है, क्या अलग अलग उसमें क्या फ़र्क है। इस सबक के मुसन्निफ़ मोहतरमा कुदसिया ज़ैदी हैं। कुदसिया ज़ैदी ने हिंदुस्तान की तहज़ीबी ज़िंदगी को बेहतर बनाने और संवारने में नया नुमाया नुमाया किरदार अदा किया है। उनके लिखे हुए बहुत से ड्रामे शाये हो चुके हैं। यहाँ उन्हें उन्हीं का लिखा हुआ मजमून Africa ka Hathi ना the Africa elephant पेश किया जा रहा है। इससे आपको अफ्रीका के हाथी के बारे में मुफीद मालूमात हासिल होगी, मतलब अच्छी जानकारी हमें मिलेगी। Africa ka Hathi, आइए अफ्रीका के हाथी से से मिलिए। इनके भाई बंद हमारे मुल्क में भी होते हैं, मतलब इन्हीं हाथी की तरह हमारे मुल्क में भी होते हैं, लेकिन इस हाथी और हमारे मुल्क हिंदुस्तान के हाथी में बहुत फ़र्क होता है। हिंदुस्तान और बर्मा का हाथी तो एक ही तरह का होता है, मगर यहाँ का हाथी मुख्तलिफ है। यानी अफ्रीका, बर्मा और हिंदुस्तान का हाथी एक तरह का है और अफ्रीका का हाथी मुख्तलिफ यानी अलग तरीका का है। उसका कद बारह फुट और कानों की चौड़ाई पाँच फुट तक होती है। अफ्रीका के हाथी का कद कितना होता है? बारह फुट और कान की चौड़ाई पाँच फुट तक होती है। हिंदुस्तान और बर्मा के हाथी का कद दस फुट से ज़्यादा नहीं होता और कानों की चौड़ाई तीन चार फुट होती है। और हिंदुस्तान बर्मा के हाथी की कद कितना होता है? दस फुट से ज़्यादा नहीं है और उनकी का और उसकी कान की चौड़ाई तीन से चार फीट तक। यहाँ के हाथी के सूंड चौड़ीदार होती है और सूंड पर नथुनी के करीब दो छोटी छोटी उंगलियां सी होती है। अफ्रीका के हाथी का जो सूंड है चौड़ी होती है और उसके सूंड के नीचे दो छोटी नथुनी के सामने इस दो छोटी छोटी उंगली की तरह होती है। हमारे देश के हाथी की सूंड हमदार होती है और दूसरे पर एक ही उंगली होती है और उसके सरे पर एक ही उंगली होती है। हाथी उस नोक, नोकदार उंगली के मदद से ज़मीन पर से सुई तक उठा सकता है। देखिए, हाथी जो है उस छोटी सी उंगली के मदद से सुई तक उठा सकती है। हाथी की सूंड बड़ी कारआमद चीज़ है। हाथी के सूंड बहुत काम में आती है, बहुत काम का चीज़ होता है। ये उससे बहुत काम लेता है, जैसे खाना उठा उठाकर मुंह तक ले जाता है, सूंड का गिलास बनाकर पानी पीता है और अपने महावत यानी अपने मालिक को सूंड से उठाकर पीठ पर बैठाता है। नहा नहाते वक्त सूंड में पानी भरकर अपने जिस्म पर डालता है। अपने सूंड से हरी हरी टहनियाँ तोड़कर मुंह तक ले जाता है और बू सूंघ कर यानी खुशबू सूंघ कर सूंघ कर दुश्मन का पता दूर से लगा लेता है। देखिए, वह सूंड की मदद से इतने सारे वो काम करता है कि वो अपने सूंड से टहनी तोड़ता है, खाने का काम जो खाना उसका भोजन होता है वो सूंड से उठाकर अपने मुंह में डालता है। नहाते वक्त सूंड से पानी लेकर अपने बदन पे डालता है और अपने मालिक को भी नहलाता है और दूर से ही सूंड के मदद से सूंघ करके वो दुश्मनों का पता लगा लेता है, अपने खतरात का उसे मालूम हो जाता है। हिंदुस्तान के हाथी की तरह अफ्रीका के हाथी के गर्दन के पास गढ़िया नहीं होता जहां महावत बैठकर बैठकर आँख से हाथ हाथी को सीधा सिधाता है। मतलब जो गर, उसके गर्दन के पास में ये Africa ka Hathi के पास गढ़िया जो होता है गड्ढा टाइप का होता है ना <clears throat> गड्ढा नहीं होता है, जिसकी वजह से वहाँ पे वो Africa ka Hathi के जो वहाँ होता है वो उसके गर्दन पे गढ़िया नहीं होता, यानी गड्ढा नहीं होता है, जिसके पास महावत जो हाथी चलाने वाला होता है, हाँकने वाला होता है, वो बैठ सके, जिसे सिधाया जा सके, यानी उसे सिधाया नहीं जा सकता, उसे कोई चीज़ सिखाया नहीं जाता है। शायद इसी वजह से अफ्रीका के हाथी को सिधाया नहीं सकते। हिंदुस्तान और बर्मा में सवारी के अलावा हाथी से जंगलों में बहुत काम लिया जाता है। ये दरख्तों के मोटे मोटे ये दरख्तों के मोटे मोटे भारी तने एक जगह से दूसरी जगह सूंड से उठाकर ले जाता है, मगर Africa ka Hathi इंसान के काम का नहीं है।
अफ्रीका का जो हाथी है वो सीधा नहीं, सिखाया नहीं जाता, यानी उसे कुछ सिखा नहीं सकते, वो इंसानों का कोई काम का नहीं होता है। अफ्रीका के हाथी और हथनियों के दांत आठ फुट तक लंबे देख, देखे गए हैं, मगर हिंदुस्तान और बर्मा नर हाथी के दांत उनसे बहुत छोटे होते हैं और मादा के तो अक्सर होते, मादा के तो अक्सर होते ही नहीं और इत्तेफाक से होते भी हैं तो बड़ा बड़ा बराए नाम, यानी छोटा सा, हल्का सा। हिंदुस्तान के हाथी हमारे देखिए कितने काम आते हैं और अफ्रीका का हाथी कुछ इंसान के काम नहीं आते हैं। ये तो तुमको शायद मालूम ही होगा कि <coughs> ईसाई मुल्कों में राजा महाराजा और नवाब उसे अपने जुलूस के शान व शौकत बढ़ाने के लिए पालते हैं। पुराने ज़माने में पुराने ज़माने में जब टैंक वगैरह नहीं होते थे तो हाथियों से टैंकों का काम लिया जाता था। जिस फौज के पास जितने ज़्यादा हाथी होते थे उतनी ही उसकी जीत की उम्मीद ज़्यादा होती थी। यानी पहले जब राजा बड़े राजा जो थे और उनके टैंक को तो लड़ाई करने का हथियार जो था तो वो कैसे जाता, तो वो हाथी के ज़रिए उसे ले जाया जाता था और जिसके पास ज़्यादा टैंक होता था उसकी जीत होने की ज़्यादा चांसेस होती थी, ज़्यादा उम्मीद रहते थे। हिंदुस्तान और बर्मा के हाथी बड़ा होशियार और होशियार जानवर है और बड़ी जल्दी सिखाया जा सकता है, यानी सिखाया यानी सिखाया जा सकता है। हिंदुस्तान और बर्मा के हाथी जो है उसे हम बहुत जल्दी सिखा देते हैं और वो बहुत जल्दी ही सीख जाता है हमें क्या करना है नहीं करना है। उसकी याददाश्त बहुत अच्छी होती है, रास्ता नहीं भूलता, शिकारों के लिए बड़ी काम की चीज़ है। वह शिकारों के लिए, शिकारियों के लिए, शिकारियों के लिए बड़ी काम की चीज़ है। घने जंगलों में बड़ी एहतियात से फूंक फूंक कर कदम रखता है। रास्ते में अगर कोई रास्ते में अगर कोई नहीं भूलता, अगर कोई खतरा अगर कोई खतरा हो तो आगे नहीं बढ़ता, बल्कि वह वहीं खड़ा हो जाता है। जब उसे ये मालूम चल जाता है कि आगे रास्ते में, इस रास्ते में खतरा है, तो वो आगे नहीं बढ़ता और एक जगह खड़ा हो जाता है और मुड़कर दूसरा रास्ता तलाश कर लेता है और वो अपना रास्ता बदल देता है।
जंगली हाथी आम तौर पर वन में अकेला रहता है, मगर खाने की तलाश में एक जगह से दूसरी जगह जाता है तो बड़े बड़े गोल बनाकर चलता है। गोल में रहने वाले जानवरों की तरह उनके गोल का भी सरदार होता है। मतलब हाथी जब अपनी भोजन की तलाश के या पानी के तलाश में चलता है तो एक गोल बना करके जाता है और उस गो उस गोल में एक अपना सरदार बनाता है कि ये मेरा सरदार है। जब गोल एक जगह से दूसरी जगह के लिए रवाना होता है तो कबीला का सरदार सबसे आगे, बच्चे और हथनियाँ उसके पीछे और हाथी सबसे पीछे चलते हैं। जो सरदार होता है वो सबसे आगे और उसके बाद जितने भी हाथी के बच्चे और हथनियाँ यानी मादा जो होती है वो उसके पीछे और सबसे पीछे हाथी चलता है। बाज़ दफ़ा जब कोई सरफिरा हाथी सरदार की जगह लेना चाहता है और मुकाबला में हार जाता है तो और हाथी उसे गोल से निकाल देते हैं। उसमें भी जो हाथी सरदार बनता है और जो दूसरा हाथी अगर सरदार का पद लेना चाहता है तो वहाँ पे वो लोग मुकाबला वो मुकाबला करता है, उसमें मुकाबला होता है, जंग होती है और जो हाथी जीतता है वो सरदार बनता है और जो हार जाता है उसे गोल से निकाल देता है। उस गदा उस गदारों को कोई उस गद्दारों को कोई दूसरा गोल भी अपने कबीले में शामिल नहीं करता और ये बागी हाथी तन्हाई की ज़िंदगी बसर करने पर मजबूर हो जाता है। उसे इस हो जाता है, उसे दुनिया की हर चीज़ बुरी मालूम हो होने लगती है। अब वो गद्दार हो गया, उसे हाथी ने हाथी जब उसे गोल से निकल दिया तो वो अब क्या हो गया, वो बागी हो गया, यानी ख़तरनाक, वो अब किसी को बख्शेगा नहीं, जो इसको सामने आता है उसे मार देता है। और ये रफ्ता रफ्ता ज़िंदगी से उसी कदर बेज़ार हो जाता है कि जो चीज़ उसके सामने आती है उसे तबाह किए बगैर नहीं छोड़ता। चूँकि हाथी सिर्फ घास भूस और पत्तियाँ खाता है, इसलिए घने जंगलों में पाया जाता है। गहरे पानी में डुबकियाँ लगाने और नहाने का उसे बहुत शौक़ है, इसलिए उसके गोल अक्सर झील या दरिया के किनारे नज़र आते हैं।
इस उसके मरने के बाद लोग उसके दांत निकाल कर कर ले जाते हैं और उन्हें बड़ी भारी कीमत में फ़रोख्त फ़रोख्त यानी बेच बेचते हैं, बेच फ़रोख्त करते हैं। हाथी की दांत सी दांत बहुत सी खूबसूरत चीज़ बनती है, जिन्हें शौकीन हाथियों शौकीन हाथों हाथ खरीद लेते हैं। तो बच्चों, आप समझ गए होंगे, आपको मालूम हो गई होगी कि हाथी Africa ka Hathi कैसा होता है और मेरे हिंदुस्तान की हाथी कैसा होता है। आपको मालूम चल गया हो, मुझे उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे। तो आपका ये सबक नंबर तीन पूरा होता है, मुकम्मल होता है। शुक्रिया, खुदा हाफिज़।